साथियों, आज सुबह मैं यहां आ रहा था, तो एक दूखत खबर भी मिलीगी, आज मुलाएमसी यादव जी का नीधन हो गया है, मुलाएमसी यादव जी, उनका जाना देश के लिए एक बहुत बड़ी ख्षती है, मुलाएमसी जी के साथ बेरा नाता बड़ा विशेश प्रकार का रहा है, जब हम दोनों मुख्यमंत्री के रूप में मिला करते थे, बेबी और मैं भी दोनों के प्रती एक अपनस्व का भाव अनुभव करते थे, और 2014 में, जब भारतिय जनता पार्टी ने 14 के चुनाव के लिए, मुझे प्रधान मंत्री पद के लिए आशिर्वाद दिये, तो मैंने विपक्ष में भी जो लोग थे, जिन से मेरा पहले से परिचश था, ऐसे कुछ महानुभावों को जो देश के वरिष्टर राजनेता थे, राजनीती ग्रूप से हमारे विरोधी थे, लेकिन उन सब को फोन करके आशिर्वाद लेने का मैंने एक उपरकम किया था, और मुझे आद है, उस दिन मुलाहिम सिंग जी का वो आशिर्वाद, कुछ सना के दो शब्द वो आज भी मेरी अमानत है, और मुलाहिम सिंग जी के विशेष्टा रही, कि 2013 में मुझे उन्होंने जो आशिर्वाद दिया था, उसमें कभी भी उतार चड़ाव नहीं आने दिया, घोर राजनिती की विरोधी बाते के बीच भी, जब 2019 में पार्लामेंट का आखडी सत्र था, पिछली लोगसभा का, और सौंसद के अंदर, मुलायम सिंग जी जैसे बरिष्ट नेता, उन्होंने खड़े होकर के पार्लामेंट में जो बात बताई थी, वह इस देश के किसी भी राजनिती कार करता के जीवन में, बहुत बड़ा आशिर्वाद होता है, उन्होंने सौंसद में खड़े होकर के कहा था, कोई लाग लगबेगेट के बिना कहा था, राजनितीक आटा पाटा के खेल के बिना कहा था, उन्होंने कहा था, मोदी जी सब को साथ ले करके चलते हैं, और इसलिए मुर्जे पक्का विश्वास है, कि वो 2019 में फिर से चुनकर के देश के प्रधान मंत्री बनेंगे। कितना बड़ा दिल होगा, जो मुझे जब तक जिवित रहे, जब भी मौका मिला, उनके आशिरबाद मिलते रहे, मैं आज आदर्णिय मुलाइम सींजी को, गुजराद की इस धर्ती से, मान नर्बदा के तड़ से, उनको आदर पुर्वक भाव बिनिस्तर धाजली देता हूं, मैं इश्वर से प्रासरा करता हूं, कुझे परिवार, उनके समर्थकों को, ये दूख सहने की शक्ति दे,